Hello everyone and welcome to PW OnlyIAS. दोस्तों आप सभी का स्वागत है। इस थंबनेल पर जब आपने देखा ना कि यार ये एनसीईआरटी पढ़ने का थोड़ा तो अलग तरीका है, तो आपके मन में भी ये दिलचस्पी जाग गई होगी कि भाई ये नया तरीका क्या है। ऐसे तो सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एनसीईआरटी पढ़ने में लगभग लगभग फोर्टी प्लस एनसीईआरटी के बुक्स होते हैं, तो क्या इससे भी इंटरेस्टिंग तरीका है कोई जहां पर हमें वो कलेक्शन ऑफ फोर्टी किताब नहीं रखनी है, हमें क्या करना है, सिर्फ एक स्मार्ट स्ट्रेटजी अपनानी है। और उसी का नाम है आप सभी के लिए यूपीएससी पिटारा के अंदर में NCERT Pitara. क्या है, कैसे इसको पढ़ सकते हैं और ये फ्री इनिशिएटिव में कैसे आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, इन सभी की जानकारी आज हमें मिलेगी। और साथ में भी पता चलेगा कि भाई एनसीईआरटी पढ़ने का ये मजेदार तरीका है क्या। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। हमारे सामने पीछे कुछ ऐसे स्क्रीनशॉट्स पड़े हैं हमारे ही एप्लीकेशन के अंदर। आप सबके पास अभी तक, मुझे तो इस बात की पूरी गारंटी है और भरोसा है कि आप सभी के पास पीडब्ल्यू का ऐप तो जरूर से होगा। तो जब भी आप पीडब्ल्यू ऐप के अंदर में लॉगिन करते हैं तो लॉगिन करते ही ना यहां पर ऊपर आपको एक सिस्टम दिखता है कि भाई बैच वैच सर्च कर लो थोड़ा अपना। तो आप यहां पर सबसे पहले क्या करना बच्चों, पिटारा लिख के सर्च करना आप लोग, है ना, पिटारा। ये सच में खजाने का पिटारा है पूरा। तो जब भी पिटारा लिख के आप सर्च करोगे तो आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों ऑप्शन में मिलेगा। फिलहाल अभी जिस टाइम पर मैं वीडियो बना रहा हूं उस टाइम पर इंग्लिश में अवेलेबल है, बट बहुत ही जल्द हिंदी में भी ये आने वाला है। तो हिंदी माध्यम के जो भी अभ्यर्थी हैं उनके लिए भी ये काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। अब यहां पर क्या होगा, ये मजेदार तरीका क्या है, वहां तक पहुंच रहे हैं बस हम लोग। यहां पर यूपीएससी पिटारा इंग्लिश में जैसे ही आप क्लिक करोगे, इंग्लिश के बाद ये आपको डिस्क्रिप्शन दे देगा प्रॉपर कि भाई इस बैच के अंदर में क्या-क्या चीजें हैं, कैसे प्रैक्टिस करोगे। तो सबसे पहले एनसीईआरटी का एक इजी टू अंडरस्टैंड वाला कॉन्सेप्ट है कि भाई अब हम लोग को वो बयालीस किताबों का झंझट नहीं पालना है, अब हमें सिर्फ और सिर्फ स्मार्ट स्ट्रेटजी अपनानी है। अगर हम हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो will make sure कि अगर मोहनजोदारो के बारे में कुछ भी पढ़ना है तो हमारे लिए एक स्पेसिफिक फंक्शन हो, स्पेसिफिक एरिया हो। हमें ऐसा नहीं है कि क्लास सिक्स की एनसीईआरटी से भी पढ़ना है, क्लास एट वाली एनसीईआरटी को भी उठाना है, क्लास इलेवन वाली एनसीईआरटी को भी उठाना है, उन सबसे मोहनजोदारो के बारे में पढ़ना है। नहीं नहीं नहीं, इतना मेहनत करने की जरूरत नहीं है आपको। बहुत ही सिंपल है। आपको यहां पर इन सभी से रिलेटेड छोटे छोटे फॉर्म्स में इंफॉर्मेशन नगेट्स मिलते हैं। अब ये नगेट्स क्या है उनको भी समझते हैं। अगर आप इस पूरे मेथड से यहां तक इनरोलमेंट तक नहीं पहुंच पाते हो तो आपके लिए, हाँ, जैसे ही आप मान लो इनरोल नाउ पर क्लिक कर देते हो बैच को सर्च करने के बाद, अब जैसे ही आप इनरोल नाउ पर क्लिक करते हो, ये फ्री इनिशिएटिव है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप इनरोल कर सकते हो। फिर ये आपके अपने माई बैचेस सेगमेंट के अंदर में विजिबल हो जाएगा। और माई बैचेस में अगर आप मान लो किसी हमारे कोर्सेस में ऑलरेडी इनरोल्ड हो, लाइक संकल्प, प्रहार, टाइटन, प्रारंभ, या किसी भी दूसरे कोर्सेस में ऑलरेडी इनरोल्ड हो, तो वो पेड बैच है आपके लिए। ये हमारा फ्री बैच है, तो आप फ्री वाले टैब पर क्लिक कर लेना। फ्री वाले टैब पर आपको दिख जाएगा कौन सा, आपको दिख जाएगा भाई ये तो पेड बैच दिख रहे थे हमारे, लेकिन यहां पर आपको दिख जाएगा यूपीएससी पिटारा।
या फिर यूपीएससी सीसैट, ये सब तो फ्री बैचेस हैं हमारे। तो मान लो आपने अब इस पर क्लिक कर दिया कि भाई चलो अब हमारी पढ़ाई होती है शुरू, let's study this NCERT. Unique, unique method क्या है भाई, जरा देखते हैं। यूनिक मेथड ये रहा, देखो। अब आपके इसी सेगमेंट में आपको पिटारा का एक ऑप्शन यहां पर दिख जाएगा। इस पिटारा पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके अंदर, इस बैच के अंदर में आपको सीसैट का पिटारा भी मिलने वाला है बहुत ही जल्द, और एनसीईआरटी का भी पिटारा मिलने वाला है। तो सीसैट पिटारा जो है बस वो बन रहा है, काफी हद तक इस पर डेवलपमेंट हो चुकी है, बहुत ही जल्द ये भी मिल जाएगा आपको, डू not worry. फिलहाल एनसीईआरटी पर हम लोग फोकस करते हैं आज के इस लेक्चर में। एनसीईआरटी पर जैसे ही हमने क्लिक की तो हमारे जो भी फेवरेट सब्जेक्ट्स एनसीईआरटी के होते हैं वो सारे आपके ओपन हो जाएंगे। History, art and culture, geography, polity, economy, science. बाकी के एनसीईआरटी अगर कुछ बच रहे हैं तो वो भी बहुत ही जल्द ऐड हो जाएंगे। और इन सब के अंदर अगर आपको कहीं पर भी दिखता है कि ये चैप्टर मिसिंग है तो वो भी सब बैकग्राउंड पर काम बहुत तेजी से चल रहा है, आपको बहुत ही जल्द इन सभी टॉपिक्स पर अपडेशन सब कुछ मिल जाएगा, है ना। तो डू not worry. मान लो कि हमने हिस्ट्री पर क्लिक किया भाई, है ना, हिस्ट्री पर गए तो हिस्ट्री पर हमारे तीन जो सबसे इंपॉर्टेंट एनसीईआरटीज हैं वो कौन कौन से हैं? Themes of Indian history part one, part two और पार्ट थ्री। अब सबसे पहले हम लोग पार्ट वन पर चलते हैं भाई। पार्ट वन पर हमने जैसे ही क्लिक किया तो हमारे पास अब दो ऑप्शन है, या तो हम अपने एक्सपीरियंस मोड पर चल सकते हैं या फिर हम लोग अपने रिवीजन मोड पर चल सकते हैं। मान के चलता हूं एक्सपीरियंस मोड का मतलब ये नहीं है कि आप लोग बिल्कुल प्रो खिलाड़ी हो, मेरे पास तो फुल फ्लेजेड एक्सपीरियंस है भैया, मैं तो एक्सपीरियंस मोड पे जाऊंगा। नहीं, वो वाला एक्सपीरियंस नहीं है। वो वाला एक्सपीरियंस है अगर तो रिवीजन मोड पर जा सकते हो, लेकिन अभी पहले हम एक्सपीरियंस मोड पर देखते हैं। एक्सपीरियंस मोड पर है कि आप इंटरैक्टिव तरीके से कुछ कुछ चीजें पढ़ते हो, फिर क्वेश्चन सॉल्व करते हो, पढ़ते हो, क्वेश्चन सॉल्व करते हो। तो इसका मतलब है कि हम एक्सपीरियंस मोड पर चलो एक बार चल ही देते हैं। थीम वन हमने गए और हम यहां पर देख रहे हैं भाई सबसे पहला हिस्सा, तो हमने स्टार्ट किया अपना themes of Indian history part one और इसके लिए हम लोगों ने टैप टू कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया। अब हमारे सामने जो ये बच्चों पेज खुल रहा है ना, यही है हमारा नगेट्स। टोटल इस किताब के अंदर में 262 नगेट्स हैं, 262 नगेट्स। उसमें से ये फोर्टींथ नगेट मैं आपको दिखा रहा हूं। बहुत सारे हैं, है ना। Residential architecture and amenities in Mohenjodaro, इसके बारे में आप आराम से इसको स्क्रॉल कर करके पढ़ सकते हो, है ना। फिर आपने public structure on citadel of Mohenjodaro, ये भी पढ़ा। जैसे ही आपने ये टॉपिक फिनिश किया, टैप टू कंटिन्यू पे क्लिक किया, आपके सामने बच्चों जो आपने पढ़ा है ना उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस आना शुरू हो जाएंगे। जो आपने पढ़ा है तुरंत के तुरंत आप इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन ले सकते हो कि भाई जो पढ़ा है वो आता है कि नहीं आता है, जो पढ़ा है मन से पढ़ा है कि नहीं। और सबसे बड़ी बात क्या है, यहां पर बच्चों जब भी आप ओपन करोगे ना तो ऐसा नहीं है कि इस पेज को खोल के किसी दूसरे ख्यालों में खो गए ना भाई ना।
इसको खोलने के बाद यहां पर टाइमर चलने लगेगा और हमने इसको बहुत ही इफेक्टिव तरीके से बनाया है कि आप अगर सच में एक बिगिनर भी हो तो भी आपको आराम से इत्मीनान से पढ़ने में जितना टाइम देना चाहिए वो टाइम हमने दिया है। किसी दूसरे को ख्यालों में डूब के पढ़ने के लिए नहीं दिया है, लेकिन हाँ इतना टाइम दिया है कि आप आराम से इस नगेट को कंप्लीट कर सकते हो। उतने ही देर से पहले आपको नगेट कंप्लीट करना है, तो पहले तो टाइमर के हिसाब से आपको पुश मिल जाएगा कि अरे कॉन्सेंट्रेशन तो तगड़ा बनाना पड़ेगा यार, नहीं तो टाइमर ओवर हो जाएगा मेरा, है ना। तो सबसे पहला हेल्प तो ये कर रहा है। और इसने क्या किया है, आपके कंटेंट को समराइज कर दिया। समराइज करने से क्या हुआ, आपको सिर्फ यूपीएससी पर्सपेक्टिव से सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिल गई और उसके बेसिस पर आपको क्वेश्चन भी मिल गया। अब आपने क्वेश्चन को देखा, क्वेश्चन का भी अपना टाइमर है, ऐसा नहीं सब पे अनलिमिटेड टाइम नहीं है। क्वेश्चन का अपना टाइमर है, उस टाइम के अंदर अंदर आपको एक क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो हमेशा ना आप जल्दी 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 पढ़ोगे, मतलब आपको एक पुश हमेशा मिलता रहेगा इस एनसीईआरटी को पढ़ने का। आपने क्वेश्चन किया और फिर आप अपने सबमिट बटन पर क्लिक कर दो। सबमिट बटन पर जैसे ही आप क्लिक करते हो, ओहो, सबमिट बटन पर आप जैसे ही क्लिक करते हो, यहां पर देखो, आपको सबमिट बटन पर क्लिक करते ही पता चल जाएगा कि भाई आपके पास क्या ये सारे आंसर सही हैं। और जैसे ही आप आंसर सही कर रहे हो आपको यहां पर पॉइंट्स बढ़ते हुए दिख जाएंगे बहुत ही तेजी से। तो समझ लो हमने एक गेमिंग मोड देने की कोशिश की है जिसमें कि आप खूब सारे कॉइन्स कलेक्ट करते हो, स्टार्स कलेक्ट करते हो। तो यहां पर जैसे ही ये पॉइंट्स आप कलेक्ट करते जाओगे ना, तो आप अपने दोस्तों से कंपेयर भी कर सकते हो कि आपने कितने स्टार्स जीते हैं, आपने कितने स्टार्स जीते हैं। तो आप डेफिनेटली एक कॉम्पिटिटिव मोड भी लेके आ सकते हो। और इसके बेसिस पर अगर आपने सही आंसर दिया है और किसी भी टॉपिक पर आपका वीक है, कोई स्ट्रांग है, कौन, कौन सा टॉपिक है, आप जैसे ही टैप टू कंटिन्यू पे क्लिक करते हो सॉल्यूशन पढ़ने के बाद, तो आपको एक डिटेल्ड एनालिटिक्स दिख जाता है कि आपने अभी तक कितने क्वेश्चन सही किए हैं, किस सब्जेक्ट के। अब सब्जेक्ट तो वैसे तो थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री चल रहा है, थीम वन चल रहा है एक्चुअल में, तो उसके अंदर में आपने कितने क्वेश्चन सही किए, कौन से टॉपिक के सही किए, कौन से गलत किए, वो सारे एनालिटिक्स आपको बहुत अच्छे तरीके से दिख जाएंगे, आपके वीक पॉइंट्स भी पता चल जाएंगे। तो उसके बेसिस पर आप यहां पर एनालिटिक्स भी देख सकोगे। तो मोटा मोटा कहने का यह है कि भाई आज तक जो भी बात आप लोग अपने बोरिंग एनसीईआरटी किताब से करते थे, अब उसमें एक फन क्रिएट करने की हमने कोशिश की है। एक टाइम बाउंड मैनर में आप कैसे अपने सभी एनसीईआरटीज को वाइंड अप कर सकते हो, क्योंकि हम सबको पता है भाई कि एनसीईआरटी पढ़े बिना यूपीएससी क्लियर करना थोड़ा तो मुश्किल है यार। बहुत सारे बेसिक्स यहां से हमारे क्लियर होते हैं और सबने यही बोला है कि भाई अगर तुम एक बेसिक शुरुआत करना चाहते हो तो एनसीईआरटी से करो, और एनसीईआरटी से करने का ये तो बहुत ही मजेदार तरीका है। तो ये तो एक तरीका हो गया जिसमें कि आप एक्सपीरियंस मोड पर काम कर रहे थे। और अगर आप रिवीजन मोड पर आते हो तो रिवीजन मोड पर क्या दिखेगा मैं आपको वो भी एक बार समझा देता हूं। जैसे कि मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूं, ये देखो आपने let's study पे क्लिक किया, आप इसके अंदर गए और आपने देखो यहां पर एक्सपीरियंस मोड सेलेक्ट किया था। अगर आप रिवीजन मोड सेलेक्ट करते तो क्या होता, रिवीजन मोड is like कि अब आपको एक्सपीरियंस इस टॉपिक का ऑलरेडी हो चुका है भाई, अब आप रिवाइज करना चाहते हो। तो रिवाइज करते टाइम जो आपके नगेट्स एक एक करके खुलते थे, एक पहले नगेट खुलेगा, फिर टैप टू कंटिन्यू करने पर एक आपका क्या खुलेगा, क्वेश्चन।
उस सब के लिए टाइमर अपना डिफाइन था। अब यहां पर टाइमर की कोई सीमा नहीं है भाई। अब आप अपने हिसाब से इच्छा अनुसार जैसे आप पीडीएफ स्क्रॉल करते हो, समझ लो वैसे ही आप सारे के सारे ऐसे नगेट्स को कोई बिना टाइमर के फटाफट तेजी से स्क्रॉल कर सकते हो, अपने तेजी से पढ़ते जाओ, क्वेश्चन भी दिखते जाएंगे, उसी में दिखते जाएंगे, मतलब कहीं पर भी टाइम बाउंडेशन नहीं है। अब आप आराम से स्पीडली उसको फटाफट फटाफट सारे की सारी चीजों को रिवाइज कर सकते हो, कितने क्वेश्चन आपके सही गलत हुए थे वो सब भी अटेम्प्ट कर सकते हो। तो यहां पर रिवीजन मोड का ये फायदा होगा। तो अब आपके ऊपर है भाई कि आप स्मार्ट तरीके से एनसीईआरटी पढ़ना चाहते हो या फिर वही बोरिंग तरीके से आप अपनी किताबों में जाना चाहते हो। मुझे लगता है ये काफी इफेक्टिव है और हम सब लोगों ने बहुत सारे स्टूडेंट एक्सपीरियंस के बेसिस पर इसको डिजाइन किया है, तो डेफिनेटली आपको मजा तो बहुत आने वाला है। और एनसीईआरटी पढ़ने का ये नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस आप सबको डेफिनेटली लेना ही चाहिए। तो अगर अभी भी सोच रहे हो भाई तो मत सोचो, चुपचाप से पीडब्ल्यू ऐप पर जाओ और NCERT Pitara में फटाफट से अपने आप को इनरोल करो और पढ़ना स्टार्ट कर दो। ठीक है, चलो फिर हम लोग मिलते हैं अपने ऐसे ही किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए thank you so much for listening it very patiently friends. Have a nice day.